बूर्णिंग इस्टूडेंट माइनम इस रीना सिंग आयम असिस्टेंट टीचर ओफ डॉक्टर देवंदर पाल सरसोती विद्यवंदर इंटर कॉलेज बिलारी मुरदवाद टूड़े विच्याल स्टडी इंग्लिस रीडर वो क्लास 6 टूड़ेस टॉपिक इस स्टोरी बाइसिकल तो आज को जो हमारा चैप्टर है वो है साइकल की कहानी यानि साइकल कैसे बनी क्यों बनी और किस ने बनाई तो आईए हम जानते हैं आप इस चैप्टर के बाद भी हमसे बाइसिकल की कहानी आज हमारे चैप्टर है the story of a bicycle तो the bicycle is very popular in India cycle है वो is means है very means बहुत popular means प्रिसिद्ध यह सब को कि यह बहुत important है in India यानि भारत में तो भारत में cycle बहुत ही प्रशलित है old and young बूड़े और जो छोटे बच्चे यानि जवान the milkman, दूदवाला the newspaper वाय यानि जो newspaper अखवार बाठते हैं लड़के the postman डाकिया and the hawker use it for going from one place to another जो यह सभी बेक्ति होते हैं यह cycle का प्रियोग करते हैं एक स्थान से one place एक स्थान से to another, दूसरे स्थान तक जाने के लिए a lot of educated young man a lot of बहुत अधिक educated यानि पढ़े लिखे young, नौजवान man means व्यक्ति use यानि प्रियोग bicycle का for environmental concern concern मिन्स होता है चिंता करना environmental परियावरण की तो जो पढ़े लिखे लोग होते हैं young man होते हैं व्यक्ति होते हैं वो परियावरण की चिंता करने के लिए यानि परियावरण के लिए जावरुक होने के लिए bicycle का प्रियोग करते हैं फ़स्ट बाज बुल्ट on 1816 by a German फ़स्ट यानि पहली bicycle पहली cycle बुड मिन्स होती है लकड़ी मेड मिन्स बनी तो यह किसकी बनी हुई थी? यह लकड़ी की बनी हुई थी The rider sat on the saddle and rode it by passing his feet against the ground The rider cycle चलाने वाले को क्या आप बोलते हैं? Rider जैसे एरोप्डेन उडाने वाले को pilot बोलते हैं कार चलाने वाले को driver बोलते हैं इस तरह cycle चलाने वाले को बोलते हैं rider Rider sat on the saddle जो उसकी पीछे काठी बनी होती है जहां पर वो बैठता है and rode it और इसे चलाता है by passing his feet यानि अपने पैरों द्वारा इन पर जोर लगाकर ground यानि मैदान में इसे चलाता है In England the machine was called the hobby horse In England यानि इंग्लेंड में इस machine को यानि जो cycle बनाई थी इसे क्या कहा गया hobby horse कहा गया एक Scotsman नेम्ड मेक मिलन इंप्रूब्ड दा hobby horse एक Scotsman था यानि स्कॉट में रहने वाले व्यक्ति जिसका नाम था मेक मिलन उसने इंप्रूब्ड में सुधार किया इंप्रूब्ड में सुधार करना the hobby horse hobby horse में he provided pedals which were connected to the rear wheel while long roads he provided प्रूब्ड में सुधार देना या प्रदान करना तो he provided he means उसने प्रदान दिये pedals which were connected जो की connect थे यानि मिले हुए थे पीछे के wheel में पहिये और long roads यानि लंबे चलाने के लिए जो पीछे के पहियों से मिले हुए थे pedal वो किस ने दिये एक मेक मिलन ने जो कहां का था Scots का man In 1861 a French man built a better machine 1861 में 1861 में एक French man यानि French में रहने वाले वेकती ने bolt में इसे बनाया और better machine यानि पहले से अधिक अच्छी It was called the one shaker और इसे क्या कहा वान शेकर कहा Called means Pukarna Because its wooden wheels gave a rough ride Because means क्योंकि Its means इसके wooden means लकड़ी के पहिए Gave a rough ride चलाते समय क्या देते थे बहुती जटके देते थे Soon rubber wheels were fitted Soon means जल्दी ही Rubber means rubber के wheels means पहिए Fitted means इसमें जोड़े गए यां फिर लगाए गए तो जल्दी ही rubber के पहिए इसमें लगाए गए थे And the machine was then called the bicycle And miss or उसके बाद इस machine को क्या कहा गया Bicycle Then miss तब called miss कहा गया पुकारा गया Bicycle जो इसमें rubber के पहिए लगाए गए तो उसके बाद इसे bicycle नाम से पुकारा गया The modern bicycle was built in 1879 जो modern यानि आदोनिक bicycle जो अब चलती है बाद मिस थी, बुल्ट मिस बनी in 1879 में जो इस समय हम machine चलाते हैं, cycle चलाते हैं वो 1889 में बनी by Henry Lawson Henry Harry Lawson के द्वारा An American जो कहते एक अमेरिका के व्यक्ती थे यानि अमेरिका में रहने वाले थे जिस तरह भारत में रहने वाले को इंडियन बोलते हैं इसी तरह अमेरिका से अमेरिका में रहते थे हैरी लौसन उन्होंने एटीन सेवन्टीन में जो आधूनिक बाइसे केले वो बनाई It was driven by a chain connected to the rear wheels It was driven यह जो चलाई जाती थी वो किसके द्वारा इसमें एक chain connect होती थी जो इस समय भी हम देखते हैं चैन लगी होती है Rear यानि पीछ लेके wheels में पीछे वाले पहियों से जो अब अधुनिक मसीन है यह किस तरह की थी इसमें एक chain लगी हुई थी जो पीछे वाले पहियों से जुड़ी हुई थी The bicycle has been companion of the common man since ages Bicycle companion में होती है साथी जो साथी बनी common man में साधान व्यक्तियों की since age उनकी जो अवस्था होती है उसके अनुसार जो साधान व्यक्ति होती है उनकी क्या बनी bicycle एक साथी बनी इट डज नॉट रिक्वाइर फ्यूल रिक्वाइर बोलते हैं मांग को किसी चीज की मांग को रिक्वाइर बोलते हैं फ्यूल में इधन ये किसी भी तरह का इधन नहीं मांगती है इसे बैक चलती है पैट्रोल यह जो है डिशल से चलती है तो इसे किसी भी तरह के इनिंधन के रिषकता नहीं है It is easy to park Park मतलब खड़ी करने में और इसे खड़ी करने में भी क्या होती है आसानी होती है Easy means आसानी होती है It keeps the body of a rider fit ये keeps means होता है रखना Body means सरीर को Of means की rider means जो चलाता है चालक होता है cycle को चलाने वाले का जो शरीर होता है उसे बिल्कुल सही रखती है Is also eco-friendly और जो bicycle का यूज में प्रियोग होता है bicycle का प्रियोग होता है वो क्या होता है Eco-friendly यानि परियावरन के अनुकूल होता है यानि उसने परियावरन प्रदूशन नहीं होता As it keeps the environment noise free and pollution free और ये जो परियावरन होता है उसे दुहनी मुक्त और प्रदूशन मुक्त रखती है ना तो cycle से किसी भी तरह का कोई तेज होर्ण वसता है जैसे train से वसता है ट्रक वगेरा बजात से बहुत तेज होर्ण लगायाता है तो वो होर्ण भी क्या अस से दुहनी प्रदूशन नहीं होता और ना ही किसी प्रकार का धुहन फैकती है तो उससे क्या प्रदूशन भी नहीं होता तो cycle क्या है इको फ्रेंडली है यानि प्रदूशन के लिए बहुत अन्खूल है तो इससे दुहनी प्रदूशन और प्रदूशन नहीं होते तो इस्टूशन आज जो हमने पढ़ी वो पढ़ी bicycle की कहानी यानि cycle कहां से आई और किस तरह से इसमें सुधार किये गया और इसके क्या लाव है तो आप इस story को दो से तीन बार पढ़ें और अपने जीवन में भी जो हमें ये chapter सिक्षा देता है और अपने धन की बचत करने के लिए क्योंकि इसमें किसी भी धन की अवश्यक्ता नहीं परती इनन बग्यारा खरीदने के लिए तो आप इस chapter को समझने के लिए अच्छे से दो या तीन बार इसे वीडियो को अवश्य देखें